Hello everyone, welcome to cook with me Poonam. आज हम बनाने जा रहे हैं Anupama Style keto burger. ये burger खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाने में आसान है, साथ के साथ ही बहुत ही हेल्दी भी है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ एक बार, बिल्कुल परफेक्ट keto burger बना है। एक बार कट करके दिखा रही हूँ। यकीन मानिए ये burger बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, जो भी न्यू व्यूअर्स हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू ले लिए हैं। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से आलू ले सकते हैं। मैं यहाँ पे चार burger बनाऊँगी, चार टिक्की बनाऊँगी इनसे। यहाँ पे मैंने बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है और बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची कैप्सिकम डाल दी है। सब्जियां आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हरी धनिया डाल दी है थोड़ी सी और ये हरी मिर्ची मैंने बारीक कट की ही डाल दी है। लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है। आधा चम्मच सूखा धनिया डाल देते हैं। आधा चम्मच मैंने यहाँ पे भुना पिसा हुआ जीरा डाल दिया है, बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा। ये मिक्स हर्ब्स हैं जो कि मैंने डाले हैं। आप इसकी जगह चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं या फिर ऑरिगेनो डाल सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला मैंने डाल दिया है, बहुत ही टेस्टी लगती है इससे टिक्की। और ऊपर से डाल देंगे हम नमक स्वाद के हिसाब से। अब हम मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल हाथ से ही मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इनकी हम टिक्की बना लेंगे। अगर आपको लगता है कि आलू थोड़े से गीले हैं तो आप हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और बहुत ही आसानी से फिर बन जाती हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे चार टिक्की बना के रख ली हैं। अब इनको हम फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कोकोनट ऑयल लिया है, आप इसकी जगह बटर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी और मस्टर्ड ऑयल यूज़ नहीं करना है keto burger में। अब मैंने यहाँ पे मीडियम गैस करके इनको अच्छे से पका लिया है एक साइड से। अब दूसरी साइड से भी हम पलट के इसी तरह से पका लेंगे और दोनों साइड से टिक्की तैयार कर लेंगे। ये टिक्की बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी हैं, इनको हम साइड में रख देंगे। अब दूसरी साइड में हम पनीर के स्लाइसेस कट करके उनको फ्राई कर लेंगे। तो ये मैंने यहाँ पे इस तरह से स्लाइसेस कर लिए हैं पनीर के। इनके ऊपर थोड़ा सा नमक डालेंगे हम और थोड़ा सा मसाले डाल देंगे, जैसे कि रेड चिली पाउडर, और अगर कुछ हर्ब्स डालना है तो वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल देती हूँ मैं, अच्छा सा टेस्टी बन जाएगा पनीर भी। और यहाँ पे मैंने मिक्स हर्ब ले लिया है तो वो भी डाल देते हैं थोड़ा सा। आप चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं या फिर ऑरिगेनो डाल सकते हैं। दोनों तरफ से पलट के इनको सेक लेंगे।
पनीर फ्राई हो चुके हैं। अब सेम पैन में हम निकालने के बाद कैप्सिकम फ्राई कर लेंगे। इस तरह से मैंने गोल गोल स्लाइसेस में किया है। ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल दिया है, कोई मसाले नहीं डालेंगे हम। और इनको बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, केवल दो मिनट के लिए इनको कुक करना है। थोड़ा सा कच्चापन निकल जाएगा, लेकिन क्रंची होना चाहिए। कैप्सिकम तभी खाने में अच्छा लगता है। तो ये देखिए मैंने ले लिया है ये कैबेज इस तरह से और अच्छे से वॉश कर लिया है। ऊपर की जो थोड़ी सी डर्टी लीव्स होती हैं वो मैंने हटा दी हैं, अंदर से बिल्कुल साफ़ वाली लीव्स निकाल ली हैं। अब हम सबसे पहले मेयोनी डाल देंगे। आप इसके ऊपर सॉस भी डाल सकते हैं थोड़ा सा, वो भी टेस्टी लगता है। और जो टिक्की हमने बना के रखी है, बिग साइज़ की बनाई है, बहुत ही टेस्टी लगती है, वो भी डाल देंगे। आप चाहें तो साइज़ थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं टिक्की का। ऊपर से मैंने कुकुम्बर के खीरे के स्लाइसेस रख दी हैं, टमाटर के स्लाइसेस रख दिए हैं। ये आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं वेजिटेबल्स। और ये कैप्सिकम जो हमने फ्राई करके रखी थी वो भी डाल देते हैं। मैं यहाँ पे और ज़्यादा मसाले ऐड नहीं कर रही हूँ बहुत ज़्यादा, मेरे पास मिक्स हर्ब्स है वही बस ऊपर से डाल दूँगी मैं। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं, मिर्ची डाल सकते हैं। और ये पनीर के स्लाइसेस ऊपर से लगा दिए हैं। अब मैं यहाँ पे ऊपर से दो स्लाइसेस टमाटर के और लगा देती हूँ और थोड़ा सा टोमेटो सॉस डाल देंगे हम। और ये बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुका है keto burger. ऊपर से हम एक बार और लगा देंगे कैबेज की लीफ। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बना है। लेकिन अभी खाने से पहले दो मिनट के लिए तवे पे फ्राई ज़रूर करना है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फिर एक burger तो रेडी हो चुका है, साइड में कर देंगे। सेम तवे पे ही दूसरा burger भी मैंने तैयार करके डाल दिया है। जो पहले वाला burger था उसको मैंने हटा दिया है। बस दो मिनट से ज़्यादा कुक नहीं करना है ये। और बिल्कुल परफेक्ट है ये burger. ये देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी भी है। मैं एक बार कट करके दिखाऊंगी आपको अंदर से। देखिए हम कट कर लेते हैं एक बार, मैं दिखा देती हूँ कि कैसा बना है। ये देखिए है ना, बिल्कुल परफेक्ट टेस्टी burger. तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और अपनी राय मेरे साथ साझा कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक they दीजिए। जो न्यू व्यूअर्स है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।